आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
न्यू दक्षिण बाईपास के पास लालऊ गाँव में गुरुवार सुबह सोलह मोर खेतों में बेहोश पड़े मिले। इन सभी के मुँह से झाग निकल रहा था। खेतों में काम करने के लिए पहुँचे किसानों ने इन मोरों को देखा तो इसकी जानकारी वन विभाग को दी। मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने इन मोरों का परीक्षण किया तो उनमें से आठ मोर मर चुके थे, जबकि आठ बेहोश थे, जिन्हें उपचार के लिए कीठम भेजा गया।
अलग अलग खेतों में पड़े थे मोर। मलपुरा के लालऊ गाँव में गुरुवार सुबह करीब आठ बजे ग्रामीणों ने अलग अलग खेतों में मोर और उनके बच्चों को पड़ा देखा। कुछ मोर तड़प रहे थे। सूचना पर ग्रामीण एकत्रित हो गए। ग्रामीणों ने सूचना इलाका पुलिस को दी। मौके पर पहुँची पुलिस ने वन विभाग की टीम को सूचना दी। थोड़ी देर में वन विभाग की टीम भी मौके पर पहुँच गई। टीम के साथ आए चिकित्सकों ने मोरों का परीक्षण किया, जिनमें से आठ मोर मर चुके थे, जबकि आठ बेहोश मिले। बेहोश मोरों को एंबुलेंस से उपचार के लिए कीठम भिजवाया गया। एक साथ सोलह मोरों के मरणासन होने और उनमें से आठ मोरों की मृत्यु का कारण जानने के लिए वन विभाग ने मृत मिले मोरों का पोस्टमार्टम कराया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही उनकी मौत के कारणों का पता चल सकेगा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ग्रामीणों ने इन सभी राष्ट्रीय पक्षियों का अंतिम संस्कार किया। ग्रामीणों का कहना है कि इन मोरों की मौत का कारण कोई जहरीली चीज या खेत में पड़े कीटनाशक को खाने से हो सकता है। मौत के कारणों का पता पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही चलेगा। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।